So good morning, fellow peer students. अवेल तो एउञ इस ले वह दूपिक है? तुदे आपको बुट और अपिछने सेश्टीले पिछने सेश्टीले कि दूपने ही आता हूं था हमारे था था हमारे था सप्टेंस्स और था सप्टेंस्स को आड हमें पतायें के सेफले को किस बीस पर? तो on the basis of meaning, ठीक है, on the basis of meaning जो है उत्तोना लिदी topic है, और वो ऐसका topic है, जो आपको आगे उसमें transform करने के लिए, sentence का conversion करने के लिए, ये सब बिलता रहता है, इसके उस topic के उस two-three part के लिए बनारें, ताकि वो proper आपकी practice and everything हो जाए, राइट, तो कल नहीं बताएगे आपको की on on the basis of meaning, on the basis of meaning, on the basis of meaning, कौनकों sentences बताएथे करने, पांच बताएथे हैं, ठीक है, अब उसमें एक जो था added, वो इंट्रोटे के पी था, जो हम add कर रहे थे हैं on the basis of meaning में, हलाकि इंट्रोगी थे, दो जगे पे pension मिता है, पहला पर ही होगया, प्रशवा मिता है, तो on the basis of meaning, वो इंट्रोटे पताए, realtive, फिर exclamatory, ठीक है, फिर intuitive, और उसके बाढ में, intuitive, और असके बाढ में, imperative and optimistic, इसके रिए मैंने एक प्रिमोनिक भी दिप्ताएथे, दो कैसे震ए पर सकते हैं, इसके लिए मैंने एक निम्मोनिक टेक्निक पताई थे कि इंचारू कैसा कर ज्यार कर सकते हैं तो पहला हुए और सारी लिए हैना तो हमारे पास तहले तहले कर जाएंगे A-E-O-I-I ऐसे ठीक है तो इसको हम ऐसे रम कर सकते हैं A-E-O-I-2 यह जिस रुपने माप में रहे हुए प्लस एसर्टिब चोह हैं आपको कई बार डेक्लेरिटिब के रुप में मिलता है किस रुप में मिलता है? डेक्लेरिटिब आपको के कटे रुप में मौत है इसपी पहाएं आपको के रढ़े हैं अब हूप किरते हैं जHeak पहाएं यह जिस रुप में में रुप में बाद है फ़िवर अगर नॉन्माल सेंवें या दो अधो कि शब्सेंवें विहरेटर सेंटेंश आपा लेते हैं कोई दी नॉनल सेंटेंश का लेते हैं ठीक तो उसके दीचार पाट हो सकते हैं कौन इसफक? normal सेंटेंश हो है तो यह आये लिए अफर्मेटिव में जिसको हम लुक कहते हैं positive sentence ठीक मैं आपे लिपी देट को 1 sentence She walks fast या फिर मैं निदिया She works hard She works hard यह खोड़ा सिंबल सा होते है She works hard तो यह हमारा कॉंस इंदिक से है आपर है इंदिक क्योंकि positive दिए से ठीक आप मैंने कहादिया She does not work hard तो यह कुंसा होगा negative इसमें कहा है negativity तो यह हमारा होगा negative अब आप दूसरा टॉकी देखते है हम मैं कहादिया Does she work hard तो इंट्रोगेटिव आपने पढ़ा रहा है कल गे रेक्टर में तो इंट्रोगेटिव क्या होता है जब पैस्षिन में आपा आजाए तो तो इंट्रोगेटिव hard यह कौंसा होगा इंट्रोगेटिव फिर आप आपने next तो यह हमारा आपने नेग्टिव इ Homos जिसमें आजाता है does she not work hard है ना? तो उसमें आपने यह आजाता है जिसमा कुलेटिव हाता तो इंट्रोगेटिव कीया में आपने पार्ट जिक्एंट यहां का टेलिये अब जो मेन चीज कों में पिलती है एक्जामिनेशन में यानि एंटी वोल्ट एग्जाम्स में हमेशा में गती है आईटल इसे 11th, 12th, 9th या 10th जीके एक जिस उनको हमेशा में गती है कहीं न तरहीं वो हुता है कन्वर्ट करना कि सिंटेंस को कन्वर्ट करना इसको लिख लिख लिजए आम होज़ों को प्रवाइगे वोगी नोचरी दूर्पिरेगे वोगाशा में रागा लिख लिए वो घ्लिए व मैंने आप लिखेखिए कियोंगे यह नोचरी को करना नीचरी के लिखिए क्योंकि वह जो है जब यह भी आजाएंगे तो भी आजाएंगे उसके लिए रुब लास में बताएं कि तो उस चीज का बस भाएं पटेटा चाहिए? अब ये दो sentences, I got it in these two sentences अब इस चीज और है, कि जब हम sentence का नोट करना हैं तो सर्फ दो में issue होता है तो वो कौँँँँँट है? present indefinite, यानि present simple present इसको कहते हैं और past indefinite, है ना? समझे? यही रोटें जिसके बहुत जाब इसको बड़ा text का अवर्दू का change होता है, है ना? बाकी सर्फ दो कमन को महत बस दो करना है लेकिन इसको simply भी बिप्कुल पढ़ा जा सकते हैं देखें कैसे? कि जानों पासरे present indefinite, तो present indefinite का महारा rule कहता है कि imperative में subject होगा, फिर word होगा, word में भी essay या एस होगा ठीक है? essay या एस होगा, और plus object होगा ठीक, अब किसी करने इसको कहता है कि sentence का rule तो यह रहा बस अब तो दो चीज़े change में लेगी, क्या देखें? subject लिखेंगे, plus do does, यहाँ, चेक है? यहाँ इसका use होजाएगा? do does का अब यह do does का use कैसे होगा? दू जो है वो I and plural के साथ, किके साथ? I and plural subject के साथ अब इस sentence में plural subject है नहीं singular subject है दिखिये she subject है, है न? देखो, जब हम sentence पढ़ते हैं, यह subject होगा, फिर word होगा, फिर object होगा इस sentence में, यह subject है, यह word है, अद यह object है अब इसमें subject के she है, ठिक, she जो है तो singular है अब plural है? she, एक की बाती होगी है, तो singular, she singular है और I and plural subject है रहता है, तो do use करते हैं, लेकि 10 को यूज़ करेंगे, क्योंकि? 10 जो है क्या है? singular ठीक है? 10 जो है मैं, singular subject के साथ यूज़ करेंगी अब यह चीज़ बस इसमें यह आपको है तो अब आपके पते चलिया कि अब आपके पर नेगितिव में subject, plus do use plus not, plus object करूँ रखना है समझके है, वो लिकत रही है चलिया अब आपके करते हैं तो इंटो इंटे के प्यांपो किस करूँ रखना है यह जिज़ है, इंटो इंटे के प्यांपो दस वही अब आपके करते हैं यह subject mark में करते हैं तो वही who does आजाएगा आपके plus subject plus member की first form plus object और question mark question mark आपके must तो देखिये हमने क्या changes लाइट बड़ रीटी दे समझते हैं यहां पे तब हमारा present inducted में subject plus member की साथ s या yes फिर object negative में क्या हो गया subject तिक यह जो main अगरत थी इसमें do does मतला s हे yes लगा उस चीज़ को यहां के मतलत दिया तो यहां के तुम-दस ने ठीक और वो जो main अगरत थी वो यहां पे आगे रहे हैं does not यहां three-n-गरभाई के फिरोच है यहां तो बेर कर यहां के फिरस्ट फों में आ लिए समझते हैं बस e s के जगे हम पे जाल कर दिया zoom-dus लगात रहे है और मेर बार नहीं है, नौट लखन के बार, ठीक है, तो ये रूल हमारा गयता है, अब हम उदर पे देखे हैं कि इसमें दूल अस्ट्रिटों में करने करपागी, फिर सब्चेट आगा, फिर उसके बार में करकागी विभू उसकी फॉस्ट फॉर्स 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 अब हम इसमों convert करते हैं, तो she carries, सब्चेक हमारे का है, she, okay, do या does में क्या रेकिट इसके साथ, does, क्योंकि does किसके साथ है, blue singular subject के साथ, तो she does, फिर कहने है, not, फिर कहते है को इंपन की first form, carries की, carry, she does not carry, carry, फिर क्या है, the files, बिल्कुछ ऐसे इंदर फंसते हैं, does, does के मारे क्योंकि इस singular, does के subject के है, she, फिर कर फिर को साथ हम, carry, object क्या है, the files, got it, it is question, हो के आसाथ, छिर, अब हम दिक्टे, she carry with the files, पास्ट इंदर फिर का, तो हुगल पे इंदर फिर को साच है, क्या, past form हो मारे कहता है, past इंदर फिर का बूला हमारे कहता है, कि पहले हो, पहले होंगा रहां पर, subject, फिर, main word, कौन सा form, second form होंगा, और सा form, second form होंगा, फिर, object, अब मैं यहां क्या आपकी बता रही हूँ, कि जो carry word है, चीक है, जो carry word है, उसकी first form होती है carry, फिर होती है carry, और फिर होती है carry, carry word, ठीक है, ठीक है, ऐसे ही अपर मैं तो catch, catch, तो catch की first form catch, फिर हो जाती है caught, फिर हो जाती है caught, catch caught, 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 Got it? तो अब हम समझे हैं हमें, यह carried यहां पर यूच रही है, तो या कि यह second form है यह third form, अब अगर third form होती है, तो यह sentence हमारा perfect word होता है, और जग हम perfect की बार करने है, यह जो perfect का sentence है, उसमें हमाई third form होती है load out, लेकिन उसके साथ साथ होता है, has, have, have, या फिर will shall have, तो यह clear होगे अंगों की यह sentence है, यह perfect का नहीं है, क्योंकि अगर यह perfect का sentence होता, तो यहां होता she can carry, यह होता she has carry, यह होता she will has carry, she will shall, जो भी, she shall not carry, ठीक है, ऐसा होता, पर यहां पे अभी, सिर्फ second moment, तो यह किसका नहीं ने लेखा किसका है, past perfect, past indefinite का अशा, तो past indefinite हमेरा करता है कि जब past indefinite के negative बना होता है, तब मुमारा जबूर क्या रगेगा, subject plus, तो यह कि जब देक, तो यह कि जब देक, फिल नाट, फिल, वर्फ, फिल, object, इसमें देक, subject, वर्फ, फिल, object, फिल, question, अब इसमें भी वर्फ दो लगती है, लेकि जब देट ऐसे ही कुछ होगा, तो वर्फ की फौस्ट का होगा, समझ गेंगा, तो simply इस इस दिनाट बिट खाने में कि whenever we are going to use do, does or day, जब do, does, did का use कर रहे हैं, तो हम तुना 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 तुने वर्फ की वर्फ आसफ मेंगा होगा, चाहे वो प्रेजेंट डबिट का हो, चाहे वो पास मेंगा हो, तो simply we can control, अगर उसको चेंज करेंगे जैसर प्यसमें कियागा, ठीक हैं, तो हमारा subject क्या है, शीख, इसके singular, प्रूणर का पोई भी फंटा नहीं, चीप तो कोई परेशान होंगे बादी नहीं है, है ना, तो सिंगिवल का पूदर देखना जिख सबके साथ आईगा, तो शीख, फिर हम करते हैं देख, फिर हम करेंगे, दौट, फिर कर दिया, करेंगा, करेंगे प्लवाぜ Likewise, करेंगे Gothic करेंगे लेक inverter कर देखनी। खरेंगे लेकी सा करेंगां करेंगे ओन अर्णर का मुड्स करेंगें! करेंगे ओकरर ज। क्रेंगे हím है ट्र्कर टेंगे लेक करेंगे! और प्टेल अरभी को ढुट खेर हैं धेर अरदा , रिर्गे बिल्च्ट को पीज़किक अर लुटियर ना यह चीटिक यह तो आक कर रखना है कि किसने लिए नो स्मिलिपायट सतना है and guys I hope that you have joined the session and also you are taking care of your help and taking us around you so the ending of the session I told you all कि जित्मे भी session में आपने जो में रविस्ट प्राक्टिस करवाईगे अगर ये भी करेंगे तो rules application के बिना आपके राया जाएगे तो जब्भी भी भी आप tense करने या sentence करने तो रविस्ट प्राक्टिस जरूर राएगे Okay? So good luck and take care.